Hi what's up everyone, मैं हूं रीमता and welcome back to my YouTube channel. I know guys you all are having so much fun. लीजिए लीजिए लीजिए, आ गया turkish horror movie का एक्सप्लेनेशन। और आज horror hour आपके लिए एक और वीडियो लेके आया है जो कि टर्किश मूवी का एक्सप्लेनेशन होने वाला है, जिसका नाम है IBLIS KATANGIGIN SAHIBI, यानी कि the devil owner of the darkness, यानी अंधेरे का ओनर। दोस्तों ये 2022 में रिलीज हुई मूवी है और इस मूवी की I M D B rating 4.3 है और इस मूवी का पार्ट 2 भी आएगा। So without wasting any time let's get into the horror coaster ride of this movie. कहानी की शुरुआत में हम दो आदमियों को देखते हैं, जिनमें से एक है Levent और दूसरा है मुराद, जो कि एक जंगल के पास काफी देर से खुदाई कर रहे होते हैं क्योंकि वहाँ कुछ ऐसा था जो इनकी जिंदगी बदल सकता था। पर काफी देर तक कुछ ना मिलने पर ये लोग रुकने का सोचते हैं, पर मुराद फिर भी एक बार और कोशिश करने के लिए कहता है क्योंकि उसे ओझा ने कहा था कि वो चीज़ इन्हें इतनी आसानी से नहीं मिलेगी, इसलिए Levent थोड़ा और खोदने लगता है। एंड गाइस थोड़ा और खोदने पर Levent को वहाँ काफी सारा खजाना मिलता है, जिसे पाकर वो काफी ज्यादा खुश था। लेकिन जब मुराद उस खजाने के पास जाने लगता है तो Levent खजाने की लालच में गुस्से में आकर मुराद का गला घोटकर उसे जान से मार देता है और वो जाकर Levent के बेटे को पोजेस कर लेता है, जिससे वो बेहोश हो जाता है। और Levent के बेटे का नाम है Mustafa. अब थोड़े दिन बाद Levent एक ओझा के पास जाता है ताकि वो उसके बेटे को ठीक कर सके, क्योंकि उसके बेटे की आधी बॉडी पैरालाइज हो चुकी थी, वो ना चल सकता था और ना ही बोल सकता था, और ये सब उस काले साए की वजह से हुआ था। अब ओझा Levent को बताता है कि जिस खजाने को Levent ने गड्ढा खोद के पाया था, दरअसल वो एक जिन का था जो Levent ने ले लिया और इसी वजह से उसने उसके बेटे Mustafa को पजेस कर लिया। और ओझा अब उसके परिवार के सारे सदस्यों को एक एक तावीज देता है जिससे वो जिन इनसे दूर रहेगा। और जब वो ओझा उसके बेटे का इलाज करता है तो वही जिन वहां आता है जो उससे ये बोलता है कि वो उसे छोड़ेगा नहीं जब तक वो उसे एक नए इंसान का शरीर नहीं दे देंगे। अब ये उपाय जानने के बाद ओझा Levent को एक लेडी के बारे में बताता है जिसका नाम था Aysel, जो उनकी हेल्प कर सकती थी। Aysel के बारे में जानने के बाद Levent अपने भाई और बेटे के साथ वहां चला जाता है और जाते जाते भी ओझा उन्हें वो तावीज उतारने के लिए मना कर देता है। अब कहानी यहाँ से एक साल आगे की दिखाई जाती है और हम Levent के घर को देखते हैं, जहां उसके साथ उसकी बेटी यास्मीन, उसका बेटा Mustafa, उसके बेटे का बेबी सिस्टर अली और Levent का भाई सुरदू दिखाया जाता है। जिसके बाद हम अगली सुबह का सीन देखते हैं, जहां पर यास्मीन अपने अंकल सुदूर के साथ कहीं बाहर जा रही थी।
और थोड़ी ही देर में वहाँ अली और मुस्तफ़ा मॉर्निंग वॉक से घर लौटते हैं। और दोस्तों, यहाँ हम उनके घर के पास एक पागल आदमी को घूमता देखते हैं, लेकिन आखिर ये पागल कौन है ये हमें आगे पता चलेगा। कहानी यहाँ से आगे बढ़ती है और हम Levent और अली को देखते हैं, क्योंकि Levent, यास्मीन और सुदूर शहर से बाहर कुछ काम के लिए जा रहे थे, इसीलिए अब अली को अकेले ही Mustafa का ध्यान रखना होगा। Levent उसे हर चीज समझा कर वहाँ से चला जाता है। अब शाम को अली और Mustafa फिर से वॉक के लिए नदी के पास जाते हैं, जहाँ वो रोज जाया करते थे। और रास्ते में अली को उसका एक दोस्त मिलता है जो अली को कोई और नौकरी करने के लिए कहता है, पर अली को यहाँ अच्छा लगता था और अली पे Levent के काफी सारे कर्ज थे, इसीलिए वो Levent की इस तरह से हेल्प करना चाहता था। थोड़ी देर बाद वो लोग वापस आ जाते हैं और सीन शिफ्ट होकर Levent पे जाता है, जो उसी लेडी Aysel के पास आया था। दोस्तों, Levent Aysel के पास पिछले एक साल से जा रहा था, लेकिन उसका बेटा अभी तक ठीक नहीं हो पाया था। अब Levent को Mustafa को ठीक करने का एक ऑप्शन मिलता है। हम देखते हैं कि Levent Aysel को दो फोटो देता है, जिसके बाद वो उन पे रिचुअल करती है। जिसके बाद घर में हम अली और Mustafa को देखते हैं, जहां अली अपने रूम में सो रहा था और हम Mustafa के रूम के बाहर उसी jinn को देखते हैं जो Mustafa की व्हील चेयर को हिलाता है, जिससे अली उठ जाता है और वो Mustafa के रूम में जाके देखता है, लेकिन उसे वहाँ Mustafa नहीं मिलता। इसीलिए अली उसे हर जगह ढूंढता है और कहीं ना मिलने पर अली घर के बाहर जाता है, जहाँ उसे वही jinn हॉन्ट करता है, जिससे अली की आंख खुल जाती है और अली ये सपना देख रहा था। अगले दिन अली Mustafa के लिए खाना बना रहा होता है और Levent उन्हें अपने लैपटॉप में देख रहा था, क्योंकि उसने Mustafa के लिए घर में कई कैमरे लगा रखे थे। अगले सीन में अली और Mustafa वापस नदी के पास जाते हैं और इधर हम देखते हैं कि सुदूर और Aysel घर में कई रिचुअल कर रहे थे और थोड़ी देर तक वो दोनों भी वापस आ जाते हैं, जिसके बाद रात में उस घर की डोर बेल बजती है, जिसे देखने के लिए अली जाता है तो उसे यास्मीन मिलती है, जो कि अनएक्सपेक्टेड था क्योंकि वो वहाँ अकेले नहीं आ सकती थी। और तभी यास्मीन वहाँ से भाग जाती है और अली उसका पीछा करता है और रास्ते में अली को कोई बेहोश कर देता है। अगली सुबह Levent को अली बाहर गार्डन में बेहोश मिलता है, जिससे वो अपने साथ अंदर ले जाता है और डॉक्टर को बुलाता है ताकि अली और Mustafa का चेकअप हो सके। पर अभी भी अली Mustafa को पहले चेक करने के लिए कहता है और उसके साथ नदी तक जाने के लिए कहता है, पर Levent उससे मना कर देता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो खून डॉक्टर ने ब्लड टेस्ट के लिए लिया था वो Levent एक औरत को दे देता है और वो उसे लेकर वहां से चली जाती है। और अली को रात में फिर से एक सपना आता है, जहां उसे ऐसा लगता है कि jinn उसका गला दबा रहा है, पर अली सोते सोते खुद का ही गला दबा रहा होता है और उसकी आवाज सुन के Levent वहां आकर उसे उठाता है। अगली सुबह Levent अली को उसके साथ चलने के लिए कहता है, क्योंकि वो उसकी ये कंडीशन देख नहीं पा रहा था, इसीलिए वो उसे एक टीचर के पास ले जाना चाहता था।
जबकि अली वहाँ नहीं जाना चाहता था। पर Levent उसे ये कहता है कि आखिर वो कब तक डर में ऐसी रातें काटेगा और वो कब तक गार्डन में ऐसे बेहोश रहना चाहता है। ये कहकर Levent अली को अपने साथ ले जाता है। हम देखते हैं कि Levent अली को एक टीचर के पास लेके जाता है जो अली को कुछ कागज देती है और उन्हें जलाने के लिए कहती है। हम देखते हैं कि अली की आंखों पे पट्टी बंधी हुई थी। वहां पहुंचने पर अली को ये बताती है कि जो अली के साथ हो रहा है उसकी वजह उसका पिता है, क्योंकि उन्होंने एक खजाने को चुराया था जो कि एक जिन का था और अब वो जिन अली के पीछे पड़ गया है। लेकिन अली उस पर विश्वास नहीं करता क्योंकि उसके पेरेंट्स की डेथ कार एक्सीडेंट में हो गई थी, वो भी बहुत टाइम पहले। पर अभी उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं था। थोड़ी देर बाद वहाँ सुदूर Mustafa को लेकर भी आ जाता है, जिसके बाद अपना रिचुअल स्टार्ट करती है। थोड़ी देर बाद वो लोग वापस घर आ जाते हैं, जहाँ अली उस औरत की बताई हुई रेमेडी को करता है, जिसमें उसे एक पेपर को जला के प्लेट में रखना था और उसके बाद उसे अपनी दुआ करनी थी। ये करके अली सो जाता है। अब हम Levent को देखते हैं जो ड्राइंग रूम में बैठा था और उसे अपनी खिड़की के बाहर मुराद दिखता है, जिसे देखकर वो बाहर जाता है, पर बाहर पहुंचने पे कोई भी नहीं था। अब हम अगले दिन का सीन देखते हैं जहां उनके घर पे Aysel Levent की आंट बनकर रहने आ जाती है और Levent भी वहां से थोड़ी देर बाद अपने ऑफिस के लिए निकल जाता है और Aysel यहाँ अपना अधूरा काम पूरा करने आई थी। हम देखते हैं कि Levent जब अपने ऑफिस जा रहा होता है तो हम वहाँ उसी पागल को देखते हैं जिसका नाम बेकिर था। वो Levent की कार को बाय कर रहा था। ये देखकर Levent भी कंफ्यूज था, पर वो फिर भी वहाँ से चला जाता है। पर कार चलाते चलाते उसे एकदम से अपनी कार की बैक सीट पे मुराद बैठा हुआ दिखता है, जो पलक झपकते ही गायब हो जाता है, जिसे देखकर Levent शॉक था। सीन यहाँ से घर पे शिफ्ट होता है जहाँ अली बेकिर को साफ कर रहा था। इसी वक्त Aysel घर से बाहर कूड़ा फेंकने के लिए जाती है, जिससे अली का ध्यान बेकिर से हट जाता है और जब वो वापस बेकिर को देखता है तो बेकिर गायब हो चुका था। और दोस्तों ये ही नहीं, जो Aysel पहले घर के बाहर गई थी, दरअसल वो Aysel नहीं बल्कि कोई और था, क्योंकि हम Aysel को फिर से घर से बाहर जाते हुए देखते हैं और ये अली के समझ के बाहर था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है। थोड़ी देर बाद Aysel अली को कुछ सामान लेने के लिए भेजती है और जब अली वहां से जा रहा होता है तो उसे रास्ते में बेकिर मुराद के साथ दिखता है और घर में Aysel Mustafa को दवाई देने जाती है, जहां हम देखते हैं कि वो Mustafa को अच्छे से ट्रीट नहीं करती। Aysel उसे जबरदस्ती चिल्ला के दवाई देती है और फिर गुस्से में उसे खाना खिलाती है। सीन यहाँ से रात पे जाता है जहाँ Aysel फिर से Mustafa पे चिल्लाती है और वहाँ से उठकर चली जाती है। अब बातों बातों में यहाँ अली Levent को एक फोटो दिखाता है जिसमें बेकिर मुराद के साथ था और अली पूछता है कि आखिर बेकिर के साथ वो दूसरा इंसान कौन है, जिस पे Levent ये कहता है कि वो बेकिर का मरा हुआ बाप है। तब अली Levent को ये बताता है कि उसने उस आदमी को बेकिर के साथ गार्डन में देखा था जिसे सुनकर Levent भी शौक रह जाता है। और अब अली और भी ज्यादा परेशान हो जाता है क्योंकि उसने एक मरे हुए इंसान को देखा था और अब Aysel के घर में आने से उसे Mustafa के रूम में ही सोना पड़ रहा था, इसीलिए वो सोने से पहले वही पेपर जलाता था। पर उसे अभी भी डरावने सपने आ रहे थे जिसमें उसे घर के बाहर यास्मीन दिखती है जो काफी खराब हालत में थी और काफी डरावनी दिख रही थी, पर वो पलक झपकते ही वहां से गायब हो जाती है और अली की आंख खुल जाती है। आंख खुलने पे वो बाहर गार्डन में आता है जहां वही jinn उसका गला घोटने की कोशिश करता है, पर थोड़ी ही देर में वहां सब कुछ नॉर्मल हो जाता है और अली को फिर से यास्मीन का वही भयानक रूप घर में दिखता है जिसे देखकर वो सहम जाता है। इसीलिए वो वहां से सीधा अपने दोस्त के घर जाता है जिसे वो मूवी की स्टार्टिंग में मिला था। उससे मिलकर अली उसे सारी बात बताता है और वो सब एक्सपीरियंस भी जो वो पिछले कुछ दिनों से फेस कर रहा था, जो बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे। अली की बातें सुनने के बाद उसके दोस्त के पास कोई भी जवाब नहीं था जिससे वो अली की हेल्प कर सके। वो सिर्फ अली को वो जॉब छोड़ने के लिए कहता है और उन पेपर्स को नदी में फेंक देने के लिए कहता है क्योंकि उसके साथ पहले ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था। और उसका दोस्त कहता है कि अली जिस टीचर के पास गया था वो उससे पागल लगती है। वो अली से वापस शहर जाने के लिए कहता है या फिर अली अपने दोस्त के साथ आकर रह सकता है, पर अली Mustafa को छोड़ना नहीं चाहता था और उस पर Levent के काफी उपकार थे जो Levent ने बिना सोचे समझे अली पे किए थे, इसीलिए अली वहां से चला जाता है। दोस्तों, हाल ही में मैंने बहुत ही बेहतरीन मलेशियन हॉरर मूवी को एक्सप्लेन किया है जो आपको बिल्कुल turkish horror का फील देगी, जिसको आप ऊपर के आई बटन को प्रेस करके देख सकते हैं। स्टोरी अगले दिन पे फोकस होती है जहां Levent अली को ड्राइंग रूम में बैठा देखता है। वो कुछ भी बोल नहीं रहा था। अली रात भर से सोया नहीं था। ये जानने पे Levent को अली पे तरस आता है और आज उन्हें उस jinn को एक बॉडी देनी थी। उसी वक्त वो अली को देखता है जो Mustafa को वापस नदी के पास लेके जा रहा था। हम देखते हैं कि अली खाली व्हीलचेयर को अपने साथ ले गया था जिसमें उसे Mustafa दिख रहा था। इधर घर में जब Levent अंदर Mustafa के रूम में आता है तो वो Mustafa को Aysel के साथ देखता है जो अरेबिक में कुछ पढ़ रही थी। ये देखने पर Levent जल्दी से सुदूर और जैस्मिन को वहां से जाने के लिए कहता है क्योंकि वहां रहना अब सेफ नहीं था। इधर नदी पे हम अली को देखते हैं जो उन पेपर्स को पानी में फेंक देता है और तभी वो jinn उसे पानी में खींचने लगता है, लेकिन वहां बेकिर आकर उसे बचा लेता है। जिसके बाद अली जल्दी से घर वापस आता है क्योंकि उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है। और घर आने पे वो अपना बैग पैक करने लगता है और Levent से रोते रोते वहां से जाने की परमिशन मांगता है, लेकिन Levent उसे हौसला रखने के लिए कहता है और ये कहकर वो वहां से चला जाता है। उधर कार में यास्मीन सुदूर से ये बोलती है कि कब्रें पीछे रह गई हैं, लेकिन वो कभी भी आ सकती हैं, वो हमें फॉलो कर रही हैं। ये सुनने के बाद सुदूर भी डर जाता है और अपने तावीज को पकड़ लेता है। सीन यहाँ से शिफ्ट होकर Levent को दिखाया जाता है जो वापस उसी ओझा के पास आया था जिसके पास वो पहले भी गया था और वो उसे उस जिन से छुटकारा पाने का कोई और तरीका मांगता है, क्योंकि अब वो किसी और को अपनी वजह से हर्ट नहीं करना चाहता था। और यहाँ ओझा उसे एक तरीका बताता है जिसमें Levent के जान बचने की कोई गारंटी नहीं थी और अब Levent अपनी जान की परवाह ना करते हुए ये करने के लिए तैयार था। जिसके बाद ओझा रिचुअल स्टार्ट करता है जिसमें वो पहले Levent का तावीज उतरवाता है ताकि वो जिन Mustafa की बॉडी से Levent में आ सके और उसके बाद वो उसे छुटकारा पा लेंगे। और ओझा ठीक ऐसा ही करता है और हम देखते हैं कि Levent के अंदर जिन आ जाता है और वो ओझा को धमकी देता है कि वो उसे रोक नहीं सकता, लेकिन ओझा गॉड पे बिलीव करता है, इसलिए वो दुआ करने लगता है और अल्लाह की पावर से उसे बचने के लिए कहता है। लेकिन इन सब दुआ का कोई फायदा नहीं होता क्योंकि वो जिन काफी पावरफुल था। वो ओझा को तो छोड़ जाता है लेकिन Levent को जान से मार देता है। यहाँ से हम Aysel को देखते हैं जिसके पास यास्मीन घर पे वापस आती है और Aysel उसे देख के कंफ्यूज थी क्योंकि सुदूर उसे अपने साथ ले गया था और यास्मीन आकर Aysel के गले लगती है और हम यास्मीन का वही ईविल रूप देखते हैं और यास्मीन यहाँ वही शब्द कहती है जो उसने सुदूर से कहे थे कि कब्रिस्तान पीछे रह गया है और वो हमें फॉलो कर रहे हैं। जिसके बाद वो Aysel को जान से मार देती है और बस मूवी यहाँ एंड हो जाती है। दोस्तों अब मैं आपको पूरी कहानी बताती हूँ। Aysel ने जो रास्ता Mustafa को बचाने के लिए Levent को बताया था वो ये था कि उन्हें उस जिन को किसी और की बॉडी एज ऑफरिंग देनी होगी। और यहाँ आता है एक ट्विस्ट, क्योंकि Levent ने उसके लिए अली को चुना था और Levent ने Aysel को Mustafa के साथ अली की फोटो दी थी और Levent अली को Aysel के ही पास ले गया था। अली Aysel को पहचान नहीं पाता क्योंकि जब वो Aysel के पास गया था तो उसकी आंखों पे पट्टी बंधी हुई थी, क्योंकि Aysel के द्वारा किए गए रिचुअल के मुताबिक Levent को अली की बॉडी उस जिन को देनी थी और बॉडी ना मिलने पर जिन ने यास्मीन को पोजेस कर लिया क्योंकि वो Levent की ब्लड लाइन की ही थी। इसीलिए वो लास्ट में यास्मीन के रूप में Aysel से कहता है कि जो मेरा था अब वो तुम्हारे पास है। जिसके बाद उसने Aysel को मार दिया और उस जिन को धोखा देने की वजह से उसने Levent को जान से मार दिया। इसीलिए जब Aysel ने अरेबिक शब्द पढ़ के उस जिन को बुलाया तब Levent ने Mustafa में उसी जिन को देखा होगा जिसकी वजह से उसने सुदूर से यास्मीन को यहाँ से ले जाने के लिए कहा। दरअसल बेकिर पागल तो था लेकिन उसे स्पिरिट दिखा करती थी। बेकिर ने अपने पिता की स्पिरिट को Levent की कार में देखा था, इसीलिए वो अली को बचा पाया क्योंकि उस सीन को देख के लग रहा था कि कोई बेकिर को जबरदस्ती नदी के पास भेज रहा है ताकि वो अली को बचा सके। और अली को बेकिर मुराद के साथ दिखा था, तो हो सकता है मुराद ने ही बेकिर के जरिए अली को बचाया हो। और अली को डूबने से बचाने के बाद जब वो उसके साथ घर आता है तो वो Levent को देखकर भाग जाता है। दरअसल उसने Levent में कुछ देखा होगा इसीलिए वो उसे देख के भाग गया था। मुराद ने बेकिर के जरिए अली की मदद करी होगी क्योंकि Levent ने लालच में आके मुराद को मार दिया था।
और Levent को भी मुराद अपनी गार्डन में दिखा था। मुराद Levent के इरादों को पूरा नहीं होने देना चाहता था, इसीलिए उसने बेकिर के जरिए अली को बचा लिया होगा। Levent के लालच की वजह से मुराद को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा और उसके बेटे को ऐसी जिंदगी जीनी पड़ी जो कि नर्क से भी बदतर थी और उसकी वजह से अली को ये सब झेलना पड़ा। Levent ने अली के भोलेपन का फायदा उठाया था, लेकिन एंड में उसने अपनी गलती सुधारने की कोशिश करी जिसमें उसे अपने खुद की जान गंवानी पड़ी। लास्ट में जब हम यास्मीन को Aysel के पास देखते हैं तो इसका मतलब यही था कि वो jinn उसका पीछा नहीं छोड़ने वाला। इन सब के बाद शायद Mustafa ठीक हो गया होगा, क्योंकि jinn Mustafa की बॉडी को छोड़ के Levent की बॉडी में आ गया था और अब शायद अली भी सेफ होगा, क्योंकि Aysel और Levent जिन्होंने ये सब कुछ किया था वो एंड में मर गए। गाइस, ये टर्किश मूवी बाकी मूवी से थोड़ी सी अलग थी, हालांकि कहीं कहीं पे आपको स्लो लगेगी, पर मूवी काफ़ी अच्छी है और इसकी सिनेमेटोग्राफी काफ़ी अच्छी है। तो ये था मेरा movie explaination Turkish horror movie IBLIS KATANGIGIN SAHIBI यानी कि the devil owner of the darkness को लेके। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि आपको ये वीडियो एक्सप्लेनेशन कैसा लगा। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Stay safe, keep hunting, lots of love.